Optimizing the fall. Guys, fall means कोई चीज़ का नीचे गिरना। अभी इंडिया में कोविड नाइन्टीन का जो केस है वो बहुत ही नीचे गिर रहा है और ऑप्टिमाइजिंग मीन्स होता है कि कोई सिचुएशन को आप कैसे बेस्ट या मोस्ट इफेक्टिव यूज करते हैं, राइट। तो इस सिचुएशन को कोविड नाइन्टीन के केस जो नीचे गिर रहा है उस सिचुएशन को कैसे बेस्ट यूज किया जाए, इस पर बेस्ड ये आज का एडिटोरियल है guys. If you are the first time viewer, I request आप चैनल को जरूर लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब और सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए। साथ ही साथ आई रिक्वेस्ट कि आप वीडियो को कंप्लीटली देखिएगा, right, then you will have a good idea. Let's start. Despite falling COVID-19 cases, India must focus on improving vaccination and treatment. Guys, COVID-19 का केस जो नीचे गिर नीचे गिरने के बावजूद इंडिया को किस चीज़ पे ध्यान लगाना चाहिए, किस चीज़ पे फोकस करना चाहिए, जो वैक्सीनेशन को कैसे इंप्रूव किया जाए, साथ ही साथ जो ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। There is a reason for optimism in India, India's battle against COVID-19 pandemic. Yes, of course, जो इंडिया ने जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के खिलाफ जो लड़ाइयाँ छेड़ी थी, जो उसको दूर करने के लिए, उसको हटाने के लिए, मिटाने के लिए जो काम करा था, उसमें आशा रखने के कारण है, right. Daily new corona virus cases have dipped into a nine month low. जो अभी डेली जो भी कोरोना वायरस का केस आ रहा है, नौ महीने में सबसे कम हो गया है। There were ten thousand nine hundred twenty-nine new cases reported in the previous twenty-four hours on Saturday morning. Saturday morning को जो पिछले चौबीस घंटे में दस हजार नौ सौ उनतीस नए केसेज ही आए हैं। Though the latest numbers on Monday show a slight rise at eleven thousand four hundred fifty-one. हालांकि जो मंडे को थोड़ा सा इसमें उसमें थोड़ा राइज हुआ था, जो कि ग्यारह हजार चार सौ इक्यावन तक पहुंच गया था। The key cause for optimism is that the country's active caseload stood at one lakh forty-six thousand nine hundred fifty cases, which was a two sixty-two, two hundred sixty-two days low. Guys, case load means क्या होता है कि एक समय में डॉक्टर कितने मरीज को इलाज कर रहा है, राइट। तो जो ये कह रहा है, जो इंडिया में जो द की जो आशा, जो ऑप्टिमिज्म रखने का, जो जो आशान्वित होने का जो सबसे बड़ा कारण ये है, जो कंट्री में अभी जो एक्टिव केस लोड है, जो डॉक्टर इसको ट्रीट कर रहे हैं, वो one lakh forty six thousand nine hundred fifty cases है, जो कि पिछले दो सौ बासठ डे में सबसे कम है, right. According to health ministry, ये हेल्थ मिनिस्ट्री का रिपोर्ट है, the active cases were zero point four three percent of total case load and the lowest since the pandemic began in March twenty twenty. ये कह रहा है जो एक्टिव केस है ये टोटल केस लोड का, मैंने आपको केस लोड क्या होता है वो मैं बताया था, उसका 0.4% ही है और ये सबसे नीचे, नीचे है, लोएस्ट है सिंस जब से ये पेंडेमिक मार्च 2020 में स्टार्ट हुआ था इंडिया में, तब से सबसे कम है। The last few times daily case went below 10,000 were on, uh, Feb-, uh, February 8। जो सबसे, जो पीछे जो 10,000 से नीचे जो केस गया था वो फरवरी 8 को था, February 1 and before that on January 25। ये तीनों डे को 10,000 से नीचे था, फरवरी 8 को, फरवरी 1 फरवरी को और साथ ही साथ 25 जनवरी को जो 10,000 से नीचे केस था। Saturday's number bring the country's overall tally to 3.37 crore. अब जो सैटरडे को जो नंबर आया है, राइट, जो, अ, 10,000 समथिंग जो ऊपर हम लोगों ने बात करा था, वो कंट्री का जो ओवरऑल टैली है उसको थ्री, मतलब जितना भी केस है तीन लाख सैंतीस हजार, सॉरी, तीन, तीन करोड़ सैंतीस लाख पहुँचा दिया है। Optimism however is double edge sword. आशा रखना कोई चीज में, you know, ये डबल एज सोर्ड है, मतलब कहीं कहने का मतलब है यदि आप एक तरफ आसान्वित हो जाते हैं तो ऐसा ना कि जो चीजें आप कर, जो कर रहे हैं उसको छूट जाए और वो फिर से नुकसान पहुँचा दे, इसका मतलब ये हो गया double edge sword. The number may be at February level, but it should not be forgotten that India was hit by a lethal second wave. Of course जो नंबर अभी आ रहा है वो फरवरी लेवल में, जो फरवरी में बिल्कुल 10,000 से नीचे हो गया था उस लेवल का है, लेकिन इंडिया को ये भूलना नहीं चाहिए कि इंडिया जो सेकेंड वेव था, लीथल मतलब भयानक, डेडली, राइट, तो उससे हिट हुआ था, उस मतलब जो, अ, डेल्टा वेरिएंट है उससे हिट हुआ था, led by a dominating delta variant, ये बहुत ही खतरनाक वेरिएंट था कोविड नाइनटीन का। That shows daily cases climb to as many as 4 lakh a day. और उस समय जब सेकेंड वेव से हिट हुआ था तो एक दिन में चार-चार लाख यू नो केसेस, नए केसेस आते थे। And excess death in several state many multiples of what was being reported by the government. और कई सारे जो स्टेट में कई डेथ हुआ था, एक्सेस डेथ हुआ था, जो कि गवर्नमेंट जो रिपोर्ट दे रही थी उससे कई गुना। Guys again I request if you are the first time viewer, आप चैनल को लाइक कर लीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को अंत तक देखिए। आपके एक लाइक से वीडियो उस बच्चों तक जाता है जिसको वाकई में इंग्लिश सीखने की जरूरत है। तो लेट्स स्टार्ट। ग्लोबली टू, पूरे दुनिया भर में भी infections have, have not you know plateaued. अब प्लेट्यूज्ड मीन्स क्या होता है गाइस? ना, प्लेट्यू मतलब आप तो एक पठार जानते हैं, लेकिन इसका जो एज अ वर्ब क्या यूज होगा कि एक ऐसा सिचुएशन जो प्रोग्रेस के बाद रुक जाता हो, राइट, मतलब उसके बाद नहीं बढ़ता। जैसे कि पठार क्या है, एक, एक हद तक यहाँ तक ऊँचा उठा और इसके बाद रुक गया, राइट। तो यही कह रहा है जो, जो इन्फेक्शन है वो प्लेट्यू जो नहीं हुआ है, स्थिर नहीं हुआ है। The daily case load has fallen by nearly a third since September. जो डेली केस लोड है, केस लोड मीन्स अगेन मैं आपको ये बताना चाहूंगा, जो एट अ टाइम डॉक्टर कितने लोगों को, मरीज को देख रहा है, राइट। तो ये कह रहा है जो सितंबर से जो केस लोड है कम से कम 1/3 हो गया है, but the virus continues to infect 50 million people every 3 months. लेकिन अभी भी जो वायरस है प्रभावित कर रहा है पाँच करोड़ लोगों को एवरी थ्री मंथ्स, प्रत्येक तीन महीने पे 50 मिलियंस। ऑन मंडे, मंडे को the world crossed a milestone of 25 crore case in the since the pandemic begins. ये ऑन मंडे को, मतलब मंडे को, सोमवार को दुनिया ने एक माइलस्टोन क्रॉस कर दिया जो कि 25 करोड़ जो केस है वो हो गया है सिंस पेंडेमिक, जब से पेंडेमिक स्टार्ट हुआ है। However the major difference between February and November is vaccination. लेकिन जो फरवरी में जो कम हुआ था और नवंबर में भी कम हो रहा है, इन दोनों में जो डिफरेंस है वो वैक्सीनेशन को लेकर के है। About 74 crore first dose of vaccine have been administered. जो पहला जो डोज है वो चौहत्तर करोड़ लोगों को दे दिया गया है, which translate to 56% of population, जो कि पॉपुलेशन का छप्पन परसेंट है। Close to 34 crore second dose have been administered, which works out to a quarter of the population being fully inoculated. Inoculated means सुई देना, वैक्सीन देना। तो ये ये गाइस ये कह रहा है जो 34 करोड़ लोगों को सेकेंड डोज भी दे दिया गया है, जो कि एक क्वार्टर्स मतलब वन फोर्थ पॉपुलेशन पूरी तरह से अब वैक्सीनेटेड है, इनोकुलेटेड है। Coupled with the result from serology survey from the states. अब सेरोलॉजी सर्वे क्या होता है गाइज कि आप जितने भी उसमें टेस्ट लिया जाता है उसमें जो एंटी एंटीवायरस कितना बना हुआ है उस टेस्ट को लेने के लिए सीरम का टेस्ट होता है, उसको सेरोलॉजी कहते हैं। ये सेरोलॉजी सर्वे अलग-अलग स्टेट से लिया गया और जो उसके साथ जो मतलब कपल्ड विद रिजल्ट जो कि उसका जो रिजल्ट दिखा रहा है that shows that many more have been expose to virus than official number indicates. ये दिखा रहा है जो कई सारे लोग उस जो कोविड नाइन्टीन से प्रभावित हुए थे, जो कि ऑफिशियल नंबर जो दिखा रहा है उसे कई ज़्यादा लोग, कई ज़्यादा लोग उससे प्रभावित हुए थे। This gives confidence that while the virus will continue to spread and infect, ये जो है वो विश्वास दिलाता है, ये जो रिजल्ट है, ये जो सर्वे है, ये, ये दिखा रहा है जो वायरस जो है वो फैलेगा और प्रभावित भी करेगा। A smaller proportion of those infected will be seriously ill, लेकिन क्या होगा जो बहुत कम लोग हैं उनसे जो प्रभावित हुआ है वो सीरियसली बीमार होगा। The future demand for vaccination may depend more on adaptation in children. अब जो आगे का जो डिमांड है, मांग है वैक्सीनेशन का, वो डिपेंड करता है, depend on more on adaptation in children, जो बच्चों में बच्चों के अनुकूलन जो किस तरह का वैक्सीन है उसकी डिमांड होगी, और on the demand for booster shot from people worried about waning immunity, या फिर जो डिमांड होगी अगले जो वैक्सीन की उन लोग वो लोग डिमांड करेंगे। वेन मतलब होता है गाइस पतन होना, राइट, खत्म हो जाना। तो जो आप जो कई लोग ऐसे हैं उनको ये चिंता है जो उन्होंने जो वैक्सीन लिया है अब वो इम्यूनिटी जो है उसका खत्म होता जा रहा है, तो वो बूस्टर दोबारा वो लेना चाहेंगे वैक्सीन, तो ऐसे लोगों से डिमांड होगा।
That the pall of fear has dimmed is apparent in queues in airport. Pall means होता है गाइस कवर, आवरण, जो एक यू नो आवरण होता है, तो जो डर का जो आवरण है वो खत्म हो गया है और ये दिखाई दे रहा है कहाँ, जो एयरपोर्ट के लाइन पे the crowd in tourist destination, जहाँ जो डेस्टिने जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन है वहाँ जो भीड़ है ये दिखा रहा है जो अब कोविड नाइन्टीन का डर खत्म हो गया है। And rejuvenation in several indices of trade and economy activities. अब जो रिजुविनेशन मतलब फिर से एनर्जी के साथ ऊपर आना, राइट, पुनः आगे बढ़ना, फुल एनर्जी। तो ये जो ट्रेड और इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रहा है और उसमें फिर से जो यू नो पुनर् पुनरुद्धार हो रहा है, इसमें ये दिखा रहा है जो द डर का जो आवरण है, द पाल ऑफ फियर, वो खत्म हो गया है। Whether all the socialization and the opening of school in person will mean a surge in coming months remain to be seen. अब ये कह रहा है जो जितना सोशलाइजेशन हो रहा है, सिनेमा घर खुल रहा है, यू नो टूरिस्ट डेस्टिनेशन या एयरपोर्ट या ट्रेन, ये जितने भी सोशलाइजेशन है, साथ ही साथ जो इस स्कूल फिर से इन पर्सन मतलब फिजिकल स्कूल खुल रहा है, अब ये कह रहा है will mean a surge in coming months remains to be seen. अब इसका मतलब ये जो है इन कारणों से फिर से कोविड नाइन्टीन में बढ़ावा होगा या बढ़ेगा, ये आने वाले समय में देखने लायक बात होगी। द गवर्नमेंट, सरकार जो है, while continuing to improve the last mile delivery of vaccine, जो लास्ट माइल डिलीवरी मीन्स बिल्कुल अंत में जोर शोर से जो प्रयास कर रही है, must not let up on advocating caution to avoid another wave of infection. अब इनको क्या करना चाहिए गवर्नमेंट को, जो गवर्नमेंट तो प्रयास कर ही रही है, साथ ही साथ ये जो कॉशन है, जो सावधानी है, उसको एडवोकेट करते रहना चाहिए। किस चीज़ के लिए कि जो कोई दूसरा you know another wave of infection ना आ जाए, उसको अवॉइड करने के लिए जो वैक्सीन के डिलीवरी के साथ साथ जो सावधानी के लिए एडवोकेट करना चाहिए। It must continue to facilitate the upgrade of hospital infrastructure in every district. साथ ही साथ ये जो है सब जितने भी डिस्ट्रिक्ट है उसमें जो हॉस्पिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको अपग्रेड करना चाहिए। It should also shore up stocks of promising antiviral, shore up means guys की सपोर्ट करना, साथ ही साथ तो इनको जितने भी एंटीवायरल प्रॉमिसिंग एंटीवायरल जितने भी जरूरत है उसको उनके स्टॉक को फिर से यू नो सपोर्ट करना चाहिए। And ensure that vaccine companies increase supply in line with their commitment. और इनको ये भी सुनिश्चित करवाना चाहिए जो जितने भी वैक्सीन जो कंपनियां कम जो कंपनियां जो बनाती है वैक्सीन, जो उनका जो कमिटमेंट था उसके लाइन पे वो सप्लाई कर रही है कि नहीं कर रही है, उसको इंश्योर करना चाहिए। Guys I hope you understood this editorial. Again I request, यदि आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ लाइक का बटन आप दबा दीजिए और कमेंट कीजिए। फिर हम लोग मिलते हैं कल अनदर editorial के साथ। Thanks for watching.